हरे कृष्णा, आप सब मुझे जानते हैं, मैं हूँ रीना शर्मा और मेरी रसोई में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चना मसाला और अगर आपको मेरे चना मसाला की रेसिपी पसंद आए तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो चना मसाला बनाने के लिए जो हमें चाहिए वो हम ले लेते हैं। ये मैंने दो टमाटर लिए हैं और इसमें एक hari mirch, आधा inch adrak का टुकड़ा, इसे हमने मिक्सर ग्राइंडर में एकदम बारीक पीस लिया है। ये एक cup kauli chane हैं, इन्हें हमने सात आठ घंटे के लिए भिगो दिया था और उसके बाद तीन सीटी आने तक प्रेशर कुकर में इन्हें कुक कर लिया है और ये एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। और ये पाँच चम्मच हमने oil लिया है, दो तीन चुटकी hing, एक tejpatta जिसे हमने दो टुकड़ों में तोड़ लिया है, दो चम्मच krim, आप चाहें तो मलाई भी ले सकते हैं, और ये एक चम्मच chat masala. मसालों में हमें चाहिए आधा चम्मच jeera, आधा चम्मच haldi powder, आधा चम्मच lal mirch powder, दो चम्मच dhaniya powder, आधी चम्मच garam masala और नमक अपने स्वाद के हिसाब से जैसा आप खाते हैं। तो मसा, चना मसाला बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है। ये हमने आयरन की कढ़ाई ली है और इसमें ये जो हमने oil लिया है, पाँच चम्मच oil डाल लिया है। और फिर जैसे ही oil गर्म हो जाएगा, इसमें हम आधा चम्मच jeera डाल देंगे। गैस को एकदम कम रखेंगे और इसमें जो एक tejpatta था उसे दो टुकड़ों में तोड़ के रखा था उसे डाल दिया है और उसे डालने के तुरंत बाद टमाटर की प्यूरी भी डाल दी है। चम्मच की सहायता से अब हम इसे इस तरह से घुमाते हुए चलाएँगे और बगली से भी इसे छुटाते रहेंगे और इस तरह से इसे चलाते हुए हमें इसे भूनना है और एक दो मिनट के बाद इस तरह से इसमें उबाल आ जाएगा। hing मैं डालना पहले भूल गई थी, इसीलिए अब डाल रही हूँ। कोई बात नहीं, आप इस समय भी डाल सकते हैं। तो उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच haldi powder, आधी चम्मच lal mirch powder, दो चम्मच dhaniya powder और आधी चम्मच garam masala. इन सब मसालों को डालने के बाद में हम चम्मच की सहायता से इसे फिर से चलाएँगे और इन्हें इस तरह से घुमाते हुए हम इस मसाले को एक दो मिनट के लिए धीमी आंच पर भूनेंगे और उसके बाद में हम इसमें फिर से डाल देंगे chat masala. Chat masala डालने के बाद में हम फिर से इसे चम्मच की सहायता से इस तरह से चलाएँगे और चलाते हुए इन मसालों को हम आधा मिनट के लिए भून लेंगे और फिर इसमें ये दो चम्मच जो krim थी इसे भी डाल देंगे और इसे डालने के बाद फिर से हम इसे चम्मच की सहायता से इस तरह से घुमाते हुए मिलाएँगे ताकि सभी मसाले इसमें अच्छी तरह से मिल जाएँ। सब मसालों को इस तरह से छुटाते हुए चारों तरफ से इसे मिला लें अच्छे से।
एक मिनट के बाद में ये इस तरह से फिर से इसमें उबाल आ गया है और हम फिर से इसे चेक कर लेंगे और नीचे अगर चिपक गया है मसाला तो इसे इस तरह से चम्मच की सहायता से छुटाते जाएँगे और चलाते जाएँगे। अब मैंने इसमें डाला है एक कप पानी, क्योंकि हम चना मसाला बना रहे हैं तो चना मसाला थोड़े ड्राई होते हैं, इसीलिए हमें पानी थोड़ा ही लेना है, इसलिए मैंने एक कप पानी लिया है। तो इसमें मैंने एक कप पानी डाल दिया है और मसाले को इस तरह से हम चारों तरफ से छुटाते हुए अच्छे से इसमें मिला लेंगे। और ये देखिए एक मिनट के बाद में इसमें उबाल आ गया है और अब हम इसमें ये जो काबुली चने हैं इन्हें डाल देंगे। चने डालने के बाद में हम इन्हें चम्मच से अच्छी तरह से इस तरह से मिलाते जाएँगे और इन्हें अच्छे से घुमाते हुए मिला लें, इन्हें चलाते रहें इस तरह से। और फिर इसके बाद में इन्हें थोड़े से कुछ एक चनों को हम तोड़ लेंगे इसमें, ताकि थोड़ी इसमें बाइंडिंग बन जाएगी, वरना थोड़े चने अलग होंगे और पानी पानी अलग हो जाएगा। इसीलिए हम थोड़े थोड़े चने तोड़ लेंगे ताकि इसकी अच्छी सी बाइंडिंग बन जाएगी। और इस तरह से चम्मच की सहायता से इन्हें तोड़ने के बाद में इसमें हम नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, जैसा आप खाते हैं उस तरीके से। और फिर नमक डालने के बाद फिर से हम इसे चम्मच की सहायता से चलाएंगे और ये देखिए दो तीन मिनट के बाद में ये इस तरह से दिखेंगे। मैंने कोई ढक्कन नहीं ढका, इसी तरह से इन्हें खड़े होकर बनाया है और आयरन की कढ़ाई में बनाने की वजह से इसका कलर भी देखिए बहुत अच्छा आया है। तो इस तरह से इन्हें हम चम्मच से अच्छी तरह से इन्हें चलाते हुए इन्हें और अब इन्हें हम एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। धीरे धीरे आराम से इसे दूसरे बर्तन में निकालें, बहुत गर्म है इसीलिए देखिए मैंने दूसरी तरफ हाथ रख लिया है। तो आप इन सब चना मसाला को अच्छी तरह से निकाल लें एक दूसरे बर्तन में और ये देखिए इस तरह से दिखेंगे। ये बहुत अच्छे बने हैं और बहुत अच्छे दिख रहे हैं। अगर आपको मेरी ये इजी रेसिपी अच्छी लगी हो चने मसाले की तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर करें। और पहले भगवान को भोग लगाएं और फिर ही ये ग्रहण करें। हरे कृष्णा।